हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रभास और स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल बिहार रेल पे। दोस्तों, सहरसा रेलवे स्टेशन की एक बड़ी लंबी समस्या थी जो कि अब सॉल्व होने जा रही है। दोस्तों, इसके लिए रेलवे ने प्रयास बढ़ा दिए हैं और इसी के साथ साथ बिहार सरकार भी इसे पूरा करने के लिए आगे आ चुकी है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इसी बारे में मैं बात करने वाला हूं कि क्या परेशानी थी और यहाँ पे क्या सब भविष्य में किया जाएगा। दोस्तों, सारी बातें होंगी पूरी डिटेल के साथ। दोस्तों, इससे पहले कि वीडियो शुरू करूँ, मेरा आपसे आग्रह, बिहार की छोटी छोटी रेल अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपने राय इस मुद्दे पर जरूर बताएं। और कोई भी सुझाव शिकायत आपका है तो आप Instagram पर जा सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलो दोस्तों, अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सहरसा रेलवे स्टेशन के पास में ही बंगाली चौक है और दोस्तों सहरसा रेलवे स्टेशन से ठीक आगे बंगाली चौक की गुमती है। दोस्तों, इस गुमती को गुमती संख्या इकतीस कहा जाता है। दोस्तों, कोई भी व्यक्ति जब इस गुमती को क्रॉस करता है तो उसे चार से पाँच रेल ट्रैक्स को पार करना होता है और जब गुमती गिरती है तब जो छोटे वाहनों से जो लोग ट्रैवल कर रहे होते हैं, चाहे वो साइकिल से हो या फिर बाइक से हो, वो उसे इनलीगली तरीके से पार करने की कोशिश करते हैं, जिस कारण से क्या होता है यहाँ पे खतरे का अंदेशा बना रहता है। दोस्तों, इसी को मद्देनजर रखते हुए रेलवे ने यहाँ पे आर ओ बी यानी कि रेल ओवरब्रिज बनाने का निर्णय लिया है। दोस्तों, इसके लिए जो लागत है वो एक सौ सत्तर करोड़ की तय की गई है। इसके लिए बिहार सरकार के बिहार राज्य पुल निर्माण निगम की तरफ से रेलवे को एक जी ए डी यानी कि जनरल अरेंजमेंट ऑफ ड्राइंग्स बना के भेजा गया था, जिसे रेलवे ने पास कर दिया है। अब दोस्तों, यहाँ पे बिहार राज्य पुल निर्माण निगम ने इसकी एक डी पी आर बना के प्रशासनिक मुख्यालय को भेजी है और दोस्तों जैसे ही डी पी आर को स्वीकृति मिलती है इस रेल ओवरब्रिज का निर्माण शुरू हो जाएगा। हालांकि दोस्तों, इससे पहले भी कई बार इस रेल ओवरब्रिज का शिलान्यास किया जा चुका है। दोस्तों, इससे पहले तीन बार इस रेल ओवरब्रिज का शिलान्यास किया गया था। पहली बार दोस्तों वर्ष दो हज़ार में इसका पहली बार शिलान्यास हुआ था। दोस्तों, बाईस अप्रैल दो हज़ार को तत्कालीन गृह राज्य मंत्री दिग्विजय सिंह ने इसका उद्घाटन किया था। दोस्तों, उस समय इस पुल की जो लागत थी वो नौ पॉइंट तीन पाँच करोड़ बताई गई थी। दोस्तों, उसके पाँच साल बाद बाईस जून दो हज़ार पाँच को फिर से इसका शिलान्यास किया गया। उस समय इसका बजट करीब पंद्रह करोड़ रुपए रखा गया। फिर दोस्तों करीब नौ साल के बाद यानी बाईस फरवरी दो हज़ार चौदह को तत्कालीन गृह राज्य मंत्री अधीर रंजन चौधरी जी ने इसका फिर से शिलान्यास किया तीसरी बार, और उस समय इसकी लागत संतावन दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए रखी गई। और दोस्तों, आज जब फिर से इस पुल को बनाने की तैयारियां शुरू हो चुकी है तो इसकी जो लागत है वो कम से कम तीन गुना बढ़ चुकी है, यानी कि अब ये पुल एक सौ सत्तर करोड़ रुपए में बनेगा। दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको इस रेल ओवरब्रिज के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।